क्या हो अगर आपको कुछ ऐसे कीवर्ड्स मिल जाए जिसपे एक सिंगल क्लिक पे मिनिमम से मिनिमम साढ़े तीन हजार की अर्निंग हो, और उससे भी बढ़िया तो तब होगा जब आपके पास ऐसे कीवर्ड्स मिल जाए जिसपे मिलियंस में सर्चेज हो लेकिन कंपटीशन बहुत ही कम हो। और वेल, ये जान के आपको बहुत ही सरप्राइजिंग लगेगा कि आप ब्लॉगिंग में कुछ भी कर ले, लेकिन अगर आपको keyword research की टेक्निक पे जरा सा भी कोई कॉन्फिडेंस नहीं है तो अल्टीमेटली ना ही आपका कभी ब्लॉग रैंक करेगा, ना ही उस पर कभी ट्रैफिक आएगा। लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग चीज आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं ऐसी चार से ज्यादा टेक्निक इंक्लूडिंग फाइव टिप्स जिससे आप ऐसे कीवर्ड्स को निकालेंगे जो इजी टू रैंक हो, जिसमें हायर सर्च वॉल्यूम हो, जिसमें ज्यादा पैसा बन सकता है, और वो भी within a five minute. So guys, in this video हम इसी चीज के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। सो अगर आप चैनल पे नए हैं, सीखना चाहते हैं ब्लॉगिंग, एफिलिएट और यूट्यूब से पैसिव इनकम के टिप्स, तो इस चैनल पे अभी सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि ऐसे ही धमाकेदार Videos फ्यूचर में भी आते रहेंगे। सो बिना किसी फर्दर डिले के चलता है डेस्कटॉप की स्क्रीन पर और शुरुआत करते हैं एग्जैक्टली है क्या। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, हम यहां पर डिस्कस करने वाले हैं पांच मेजर तरीके, पांच ऐसे कीवर्ड्स के हैक्स जिससे कि आप keyword within a five minute figure out कर लेंगे। वेल, अगर आप इस चैनल को लॉन्ग टाइम से फॉलो कर रहे हैं तो होपफुली आपको ये टेक्निक्स पता होगी, लेकिन इसी keyword research को लेकर अगर आप देखेंगे हमारे 32 से भी ज्यादा Videos की कंप्लीट प्लेलिस्ट है जो फ्री ऑफ कॉस्ट है, जिससे आप इस कंप्लीट keyword research को सीख सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास इन सबको जाने का टाइम नहीं है, देखने का टाइम नहीं है, तो आज का ये 10 से 15 मिनट का वीडियो आपके सारे थॉट प्रोसेस को ओपन कर देगा और आपके पास सारे कीवर्ड्स के सबसे अमेजिंग तरीके मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। वेल, अगर आपको कंटेंट की क्वालिटी अच्छी लगती है तो मेक श्योर वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट करके बताइएगा कि इसमें से कौन सी टेक्निक आपको सबसे ज्यादा पसंद आई। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले चीज, इससे पहले कि हम सीखें कि keyword research की वो टेक्निक है, आपको पहले समझना होगा कीवर्ड किस तरीके से काम करता है, क्या है कीवर्ड के पीछे का गोल्डन रूल। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं टाइप्स ऑफ अ कीवर्ड, और इसकी जब भी बात करते हैं तो मोटा-मोटी कीवर्ड को हम तीन तरीके से आइडेंटिफाई कर सकते हैं, जहां पे पहला होता है जिसको बोलते हैं सीड कीवर्ड, दूसरा लॉन्ग टेल और तीसरा शॉर्ट टेल कीवर्ड। इसका मतलब क्या है, ऐसा आप Google में जाते हैं और टाइप करते हैं क्रेडिट कार्ड, तो ये जो कीवर्ड कहलाता है इसको कहते हैं सीड कीवर्ड, मतलब कि एक प्राइमरी कीवर्ड जिसके अराउंड बहुत सारी क्वेरीज बनी हुई है। लेकिन इसी कीवर्ड को अगर मैं कुछ और ऐड कर देता हूं, जैसे credit card for bad credit, तो ऑटोमेटिकली ये बन जाता है लॉन्ग टेल कीवर्ड। तो पहला था जो सीड कीवर्ड था उसके अराउंड बहुत सारी क्वेरीज हो सकती है, लेकिन जैसे आप उसका एक्सटेंशन देखते हैं तो ये कहलाते हैं लॉन्ग टेल कीवर्ड। क्लियर?
Now the second most important part जो आपको समझने की जरूरत है, इसको बोलते हैं शॉर्ट टेल कीवर्ड। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, इसी कीवर्ड को आप लॉन्ग टेल की बजाय शॉर्ट टेल कह सकते हैं, जिसके अंदर चार या पांच वर्ड का, जिसके अंदर तीन से चार वर्ड का कॉम्बिनेशन हो। क्यों? क्योंकि इसको फर्दर एक्सटेंड किया जा सकता है। एग्जाम्पल के लिए credit card for bad credit, अगर आप इसको स्पेस देंगे तो आपको दिख रहा है guaranteed approved credit card for bad credit, तो ये हो जाता है लॉन्ग टेल कीवर्ड, राइट। तो सबसे पहले हमने देखा सीड कीवर्ड, इसके बाद तीन से चार वर्ड का कॉम्बिनेशन, इसको कहते हैं शॉर्ट टेल, जो अभी भी स्पेसिफिक नहीं है, लेकिन जब आप चार और पांच वर्ड से भी ज्यादा का कॉम्बिनेशन का कोई क्वेरी देखते हैं तो ये कहलाता है लॉन्ग टेल कीवर्ड। और एज अ बिगिनर आपको ऐसे कीवर्ड ढूंढने हैं जिसके अंदर मिनिमम चार वर्ड और चार से ज्यादा वर्ड हो, क्योंकि ये फोकस्ड होते हैं किसी क्वेरी को लेकर के और इसको रैंक करना इजी होता है। तो पहला आपको यह समझना है। दूसरा, जब भी keyword research करें आपको हमेशा सिर्फ प्राइमरी कीवर्ड नहीं, एलएसआई कीवर्ड पे भी फोकस करना। इसका मतलब लेटेंट सिमेंटिक इंडेक्स। एग्जांपल के लिए मान लीजिए कि यहां पे मैंने कीवर्ड लिखा है best way to improve memory. अगर मैं इसको ड्रॉप करता हूं यहां पे और सर्च करता हूं तो आपको दिख रहा है best ways to improve memory. इसको Google किस तरीके से अदर कैटेगरी में काउंट कर सकता है। एग्जांपल के लिए आपने देखा कि ये कीवर्ड है, मैं इसको टारगेट करूंगा, लेकिन यहां पे देख रहे हैं Google क्या कर रहा है, seven tips to improve your memory. तो यहां पे टिप्स जो है और वेज जो है ये मोटा मोटी एक तरीके का सेम सेंस देता है Google के लिए। तो अगर आपने सोचा कि मैं इस कीवर्ड को टारगेट करूंगा यहां पे तो कंपटीशन बहुत लो है, तो आपको इसके अराउंड जो वेरिएशंस है उसको भी टेस्ट करना है, जैसे कि टिप्स और वेज। तो ये हो सकता है कि आपके किसी भी टूल में जहां पे भी आप सर्च करेंगे लो कंपटीशन बता रहा हो, लेकिन ये वाला हाईली कॉम्पिटिटिव और ये भी रीजन है कि आप रैंक नहीं कर पाते। क्लियर? लेकिन जब भी आप कंटेंट लिखे तो मेक श्योर आपको वेज भी इंक्लूड करना है, टिप्स भी इंक्लूड करना है, ताकि आप वैरायटीज ऑफ कीवर्ड के लिए रैंक करें। अगर आप स्क्रॉल करेंगे यहाँ पे दिख रहा है वेज टू इंप्रूव, जबकि हमने लिखा है यहाँ पे ways to improve, that means कि एग्जैक्टली मैच है। अगर आप नीचे जाएंगे वेज टू इंप्रूव, अगर आप नीचे जाएंगे टिप्स फॉर इंप्रूविंग, तो Google जहां जहां पे भी इसको बोल्ड हाईलाइट कर रहा है that means कि उसको कहते हैं एलएसआई कीवर्ड। और ऐसे कीवर्ड के कॉम्बिनेशन को आपको आपके कंटेंट में यूज करना है। अगर आप ज्यादा कंफ्यूज हैं तो इसी के अंदर हमारे वो सारे डिटेल Videos है, क्या क्या होता है, किस तरीके से होता है, तो आपको सारे सवालों के जवाब यहां पे मिल जाएंगे। ओके, अदरवाइज आप Google में आओ, टाइप करो एलएसआई कीवर्ड और मिस्टर व्यास, जैसे आप यूट्यूब में टाइप करोगे ऑटोमेटिकली आपको हमारा बेस्ट वीडियो दिखाई देगा एलएसआई होता क्या है। और आपकी कोई भी क्वेरी है, हर चीज पे detail videos with screen share हम बना चुके हैं। सिर्फ आपको करना है यूट्यूब में जाना है, सर्च करना है कीवर्ड और मिस्टर व्यास, आपको सारे धमाकेदार Videos मिलेंगे। क्लियर? तो ये होता है आपको समझने की जरूरत कि कीवर्ड्स का टाइप क्या है। और तीसरा सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो आप keyword research में मिस्टेक्स करते हैं वो है intent of a keyword. Just take an example, अगर मैं Google में आता हूं और यहां पर टाइप करता हूं फेसबुक लॉगिन, अगर आप किसी SEO टूल में सर्च करेंगे तो हो सकता है इसके लिए बताए कि भाई मिलियंस में सर्चेज है और कीवर्ड डिफिकल्टी बहुत ही कम है, तो आपको लगता है ये तो genuinely easy to target keyword है, लेकिन नहीं भाई। फेसबुक लॉगिन अगर आप Google में सर्च करते हो तो आपका इंटेंट क्या है? मेरा इंटेंट है इस पर्टिकुलर कीवर्ड में फेसबुक के मेन साइट को लॉगिन करना, ना कि उस पर कोई ब्लॉग रीड करना। तो आपको लगता है कि मैंने तो easy to rank keyword find out कर दिया, लेकिन आपका ट्रैफिक कभी नहीं आता और ये मोटा मोटी मोस्ट ऑफ द बिगिनर्स की प्रॉब्लम। और यही नहीं, एग्जाम्पल के लिए अभी हमने जैसा देखा best ways to improve memory, अगर हम सारे कीवर्ड्स को अगर आप देखें, ये क्या है? टिप्स है, seven tips, fourteen tips, twenty five tips, seven ways, top ten ways. That means कि यहां पे लिस्ट बनाई गई है। अगर लिस्ट की बजाय best memory to best improve memory के बारे में आप कोई प्रोडक्ट के बारे में कोई रिव्यू लिख ले कि ये प्रोडक्ट है जो आपकी मेमोरी को इंप्रूव करेगा, तो शायद आपका इंटेंट उस पर्टिकुलर कीवर्ड के लिए मैच नहीं करेगा। नो मैटर आपने क्या रिसर्च किया है, आपकी साइट पे ट्रैफिक नहीं आएगा। तो मोटा मोटी आपको समझ आना चाहिए कि एग्जैक्टली कीवर्ड का इंटेंट ही है जिससे आप किसी कीवर्ड के अराउंड टॉपिक लिखेंगे। तो तीन सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है, लोगों को टाइप्स ऑफ कीवर्ड में समझ में नहीं आता, तो आपको लॉन्ग टेल यूज करना है, हमेशा कीवर्ड के साथ में उसके एलएसआई कीवर्ड को आपके कंटेंट में ऑप्टिमाइज करना है। और नंबर थ्री सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, उस कीवर्ड में कंटेंट लिखने से पहले यह समझ लें कि उस कीवर्ड पे आपको किस टाइप का कंटेंट लिखना है, क्या उसका इंटेंट है, क्या ये इंफॉर्मेटिव है, क्या ये कॉमर्शियल है, क्या ये किसी तरीके से किसी तरीके से कोई मिक्स्ड कंटेंट है या जिसको नेविगेशनल बोलते हैं। तो यह है सबसे पहली चीज आपको समझने की। अभी तक अगर आपके दिमाग में सारे डाउट्स क्लियर है, मेक श्योर आप कमेंट करें कि हाँ भाई क्लियर है, अदरवाइज आपकी क्वेरी को टाइप कीजिए ताकि मैं उसको फटाफट से रिप्लाई भी जरूर करूंगा। तो अभी बात करते हैं, चलिए हमें पता लग गया कीवर्ड में क्या-क्या देखना है, कौन-कौन सा टाइप के कीवर्ड हमें सर्च करना है। अभी बारी है कि भाई इस कीवर्ड को ढूंढे कैसे, इस कीवर्ड को जल्दी कैसे ढूंढे, ये इस वीडियो में हम डिटेल में जाएंगे। इसके लिए चार मेथड्स हम डिस्कस करेंगे, जहां पे सबसे पहला मेथड है गाइस हमारा QPM फॉर्मूला। जिसको भी नहीं पता QPM फॉर्मूला क्या है, ये मेरी ओन डिस्कवरी और उसमें आप गारंटीड रैंक करते हैं। अगर आप यहां पे टाइप करेंगे QPM फॉर्मूला और मिस्टर व्यास टाइप करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपको keyword research के अराउंड यहां पर एक डिटेल वीडियो आएगा जो आपको बताएगा कि कैसे आप किसी कीवर्ड को QPM फॉर्मूला से फिगर आउट करें। इसका मतलब जब भी कोई keyword research कर रहे हैं, किसी भी टेक्निक से आप कर रहे हैं, अगर उस कीवर्ड पे कोरा, पिंटरेस्ट और मीडियम और इस तरीके की कोई भी लो हैंगिंग वेबसाइट जैसे रेडिट दिख गया, ऐसी अगर आपको टॉप टेन पेजेस के अंदर दिख जाती है उस कीवर्ड के लिए, तो आपको मोटा मोटी इसको टारगेट करना है। लेकिन ऐसे कीवर्ड को रिसर्च करते टाइम हमारे इनिशियल पॉइंटर्स आपको ध्यान रखना है, कीवर्ड का इंटेंट, वो लॉन्ग टेल कीवर्ड होना चाहिए और उसके एलएसआई। एग्जाम्पल के लिए हमने पिछले फाइनेंस कैटेगरी के अंदर भी डिस्कस किया था। मान लीजिए कि मैं यहाँ पे कीवर्ड सर्च करता हूं how to destroy credit card with chip. जैसे मैं इसको सर्च करूंगा आपको यहां पे एक तो पहली चीज हमारी फुलफिल हो रही है वो है लॉन्ग टेल। अगर आप इसको स्क्रॉल करेंगे तो यहां पर आपको कोरा दिख रहा है, तो ये इजी टू रैंक कीवर्ड है, नो मैटर किसी भी कैटेगरी में आता है। क्लियर? तो ये सबसे बड़ा हैक है जो मोस्ट ऑफ द बिगिनर्स को नहीं पता रहता और वो लगता है कि उनको ये फाइनेंस का कीवर्ड है लेकिन बहुत ही ज्यादा कॉम्पिटिटिव है। नहीं भाई, ऐसे कीवर्ड में अगर आप माइक्रोनिश ब्लॉग डिजाइन करते हैं, जो कि मैंने पिछले वीडियो में डिटेल में एक्सप्लेन किया था कैसे फाइनेंस कैटेगरी में माइक्रोनिश ब्लॉग बनाए, तो ये वाला वीडियो आप जरूर जाके देखें, उसमें भी मैंने यही keyword research के टेक्निक यूज की थी। तो QPM formula that is your golden tip, और इससे आप इजीली कोई भी कीवर्ड पे रैंक कर पाएंगे। Clear? Let's go to the number two, which is another technique जो ही है हमारी कीवर्ड गैप एनालिसिस, जो one of the my most popular तरीका है जिससे हम कीवर्ड निकालते हैं। वेल, अगर कहूं तो कीवर्ड गैप एनालिसिस को आप यूज करते हैं जिससे कि आप ये पता लगा पाए कि उसमें QPM का फॉर्मूला कैसा अप्लाई होता है। एग्जाम्पल के लिए उसके लिए आपको कुछ paid keyword research tool use करना होगा, जैसे कि सेमरश। उसमें आने के बाद आपको यहाँ पे कीवर्ड गैप दिखाई देगा, आपको कीवर्ड गैप के सेक्शन के अंदर जाना है। नाउ आपको वही पॉपुलर वेबसाइट्स को यहाँ पे एंटर करना है जो कि हमारे QPM formula में आती है। जैसे कि मैं यहाँ पे टाइप करता हूं पहला quora.com, फिर हम जाएंगे यहां पर, फिर टाइप करेंगे medium.com, और फिर तीसरा जो हम यहाँ पे कीवर्ड यूज करेंगे वो होगा हमारा Reddit, R E T T I T, Reddit dot com. और चाहे तो आप यहाँ पे पिंटरेस्ट को भी लगा सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से आपको ऐसी लो हैंगिंग वेबसाइट को यहाँ पे इंसर्ट करना है, कंपेयर पे क्लिक करना है, ऑटोमेटिकली आपको सारे के सारे कीवर्ड्स यहाँ पे लिस्ट आउट होंगे। यहां पर आपको इंश्योर करना है कि ऐसे कीवर्ड, मतलब कि जो कीवर्ड यहां पे दिख रहे हैं वो सारे के सारे कीवर्ड या फिर ऑल डोमेन जो कि टॉप 20 टॉप 10 में है, या फिर आप इसको कर ले कि सारे के सारे डोमेन्स मेक श्योर करना है कि आपको ये 1 टू 30 के अंदर है। That means कि Google के टॉप 3 पेजेस में रैंक कर रहा है, तो ऑटोमेटिकली आपको वो सारे कीवर्ड्स मिलेंगे जिसपे सारी वेबसाइट्स रैंक कर रही है। ओके, तो जैसे आप इसको सर्च करते हैं आपको यहाँ पे नजर आ रहा है मोर देन 3.3 मिलियन कीवर्ड्स है जिसपे साइट्स कहीं ना कहीं टॉप 100 के अंदर रैंक कर रही है। अभी हमें क्या करना, आप जिस किसी भी कैटेगरी में है, जैसे एग्जाम्पल के लिए आप है फाइनेंस की कैटेगरी में, अगर आपको इंश्योरेंस से रिलेटेड कोई कीवर्ड चाहिए, आप इंश्योरेंस यहाँ पे सर्च करो, ये बताएगा कि इंश्योरेंस के कीवर्ड पे कोरा कहां रैंक कर रहा है, मीडियम क्या कर रहा है। हमें स्क्रॉल करना और देखना है कि यहां पे ये जो पॉइंटर्स है उसमें से कौन सा ऐसा है जो टॉप 10 टॉप 20 में आ रहा है। तो यहां पे दिख रहा है टॉप 11 के अंदर आ रहा है वार्बी पार्कर इंश्योरेंस। अगर आप स्क्रॉल करेंगे यहाँ पे इस ऑटो इंश्योरेंस लेजिट, तो ये एक इंफॉर्मेशनल क्वेरीज भी है। अगर मैं इसको उठा करके Google में पेस्ट करूंगा तो अगर स्क्रॉल करके देखेंगे यहाँ पे आपको दिख रहा है रेडिट दिख रहा है, यहाँ पे दिख रहा है कोरा दिख रहा है, और ये फाइनेंस कैटेगरी का कीवर्ड है। इमेजिन यहां पर कितना क्लिक से कितने पैसे बन सकते हैं, चाहे आप एडसेंस से क्लिक से कमाएं या फिर इंप्रेशन जो कि फ्यूचर में आने वाला है, या फिर आप एफिलिएट मार्केटिंग या फिर सीपीए मार्केटिंग, हर तरीके से आप यहां पे पैसा बना सकते हैं। तो होपफुली आपको समझ में आ गया कैसे QPM formula को यहां पर आप अप्लाई करेंगे with the help of keyword gap analysis. और ये हमारा सेकंड मेजर क्रैक है जिससे कि आपको अच्छे खासे कीवर्ड मिलेंगे। Clear? Let's go to the number 3 tip which is our KGR method. जिसको नहीं पता, ये मेरी लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी है। अगर आप टोटली बिगिनर है, आपको नहीं पता किसी कंटेंट को कैसे टॉप 10 तक विद इन 24 पहुंचाया जाए, तो आप KGR formula को यूज करो। नहीं पता, यहाँ पे आओ के जी आर और सिंपली मिस्टर व्यास पीछे टाइप करो, आपको ऑटोमेटिकली कीवर्ड गोल्डन रेशियो से रिलेटेड ये वाला वीडियो मिलेगा। तो ये टेक्निक मैंने कहीं और से सीखी हुई है जो कि इस वीडियो में मैंने एक्सप्लेन किया है, लेकिन मोटा मोटी बताऊँ तो इस टेक्निक का तीन सिंपल रूल है। पहला रूल, जब भी आप कोई कीवर्ड सर्च करता है, मान लीजिए कि ये मैंने कीवर्ड यहां पे सर्च किया, अगर आपको देखना है कि ये कीवर्ड इजी टू रैंक है या नहीं है, जैसे कि एग्जांपल के लिए यहां पे मैंने कीवर्ड निकाल के रखा है, मान लीजिए कि ये वाला कीवर्ड, इस कीवर्ड को जैसे आप गूगल में टाइप करते हैं तो सबसे पहले आपको देखना है कि इस कीवर्ड पे रिजल्ट्स कितना आ रहा है, जो कि बहुत ही मोटा मोटी बहुत ज्यादा है। आप कोई भी keyword research टूल यूज करें, जैसे कि अभी मैं यहाँ पे कीवर्ड एवरीवेयर को यूज करता हूं, एक्सटेंशन को ऑन करता हूं। पहला रूल, इस कीवर्ड का मिनिमम सर्च वॉल्यूम जो है या फिर मैक्सिमम सर्च वॉल्यूम जो 250 पर सर्चेस पर मंथ से नीचे होना चाहिए। That means कि ये इजी टू कॉम्पीट है। That means कि यहां पर इजीली कोई बिगिनर रैंक कर सकता है क्योंकि लो सर्च वॉल्यूम में आता है। दूसरी चीज, ये लॉन्ग टेल कीवर्ड है, तो आप देख रहे हैं यहाँ पे 210 पर मंथ का इसका सर्च वॉल्यूम है। अगर आप कीवर्ड एवरीवेयर का एक्सटेंशन नहीं यूज करते तो आप व्हाट्स माई सर्प को यूज कर सकते हैं। आप एचरेफ पे जाएं, एचरेफ की वेबसाइट पे जाएं एंड मेक श्योर आप स्क्रॉल करेंगे तो यहां पे भी आपको फ्री में keyword research टूल दिखाई देगा, जो कि आपको कीवर्ड जनरेटर मिल रहा है। यहां पर आकर के भी आप सेम कीवर्ड को अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप इस कीवर्ड को कॉपी करो, वापस चले जाओ यहाँ पे, यहाँ पर टाइप करो, कंट्री आपकी सेलेक्ट करो, फाइंड कीवर्ड पे क्लिक करो, तो यहाँ पर मोटा मोटी आपको कुछ कुछ रिजल्ट्स दिख जाएंगे, अप टू 10 रिजल्ट्स, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट में दिखाएगा। आपको दिख रहा है 150 सर्च वॉल्यूम है, डिफिकल्टी भी 7 है, तो ये 150 वो लेस देन 250 के अंदर है, that means कि ये इजी टू रैंक है, पहला। दूसरा, अभी आपको देखना है कि इस कीवर्ड पे कितनी वेबसाइट्स है जो डायरेक्टली इस कीवर्ड को टारगेट करती है। उसके लिए आपको आगे आना है, टाइप करना है all in title and then enter करना, और देख पा रहे हैं सिर्फ 5 ऐसे रिजल्ट्स है जिन्होंने एग्जैक्टली इस कीवर्ड को टाइटल में यूज किया हुआ है। तो ये आपके लिए सेकंड हिंट है, मेक श्योर करना है कि इसके जो रिजल्ट्स आते हैं वो लेस देन 10 हो, और ऑटोमेटिकली जैसे आप ऐसे कीवर्ड को टारगेट करते हैं, जहां पर पहला तो हमने देखा क्यूपीएम फार्मूला से कोरा पिंटरेस्ट मीडियम है, सेकंड हमने देखा कि इस कीवर्ड को सिर्फ 5 ऐसी वेबसाइट्स है जिन्होंने टाइटल में यूज किया है, और नंबर 3 ये एक लो सर्च वॉल्यूम है, और नंबर 4 ये लॉन्ग टेल कीवर्ड है। ये सारे पैरामीटर्स जब मैच करते हैं you can easily rank within 24 hours, I can guarantee. अगर आपने सारी टेक्निक यूज की है। मजा आ रहा है, फटाफट से लाइक कर दो, सब्सक्राइब करो, क्योंकि आपके सब्सक्राइब और लाइक करने से मुझे मोटिवेशन मिलता है और ये वीडियो उन लोगों तक भी पहुंचता है जिसको इसकी नीड है, ताकि वो सारी स्पैमी टेक्निक से बचे और टू द पॉइंट काम करके 5 मिनट में कीवर्ड्स को निकाले। होपफुली आप भी चाहते हैं कि सोसाइटी को कंट्रीब्यूट करें। मेक श्योर जरूर कमेंट डाउन कीजिएगा। Let's go to the next one. ये वाला कीवर्ड ले लेते हैं, जैसे कि एग्जांपल के लिए हाउ टू डिस्ट्रॉय, जो कि हमने पहले सर्च किया था। अगर मैं इसको टाइप करता हूं, मोटा मोटी हो सकता है कि इसके अंदर आपको छोटे मोटे वेरिएशंस दिखाई दे। जैसे एग्जांपल के लिए अगर मैं इसको यहां पे एंटर करूंगा तो हो सकता है कि आपको किसी कंट्री में ये कीवर्ड रैंक करे, किसी में नहीं करे। अगर मैं इसको सर्च करता हूं एग्जैक्टली हो सकता है इसके सर्च 60 के आसपास है, लेस देन 250 है।
इसको भी आप ऑल इन टाइटल में अगर इस कीवर्ड को डाल के देखेंगे you can easily figure out कि इसके भी सिर्फ दो रिजल्ट्स आ रहे हैं और तीसरा ऑटोमेटिकली पिंटरेस्ट जैसी वेबसाइट एनी how वो टॉप टेन में दिख रही थी और फोर्थ यहां पर भी ये लॉन्ग टेल कीवर्ड है जो चार से ज्यादा वर्ड्स का कॉम्बिनेशन है। तो समझ में आ गया, कुछ इस तरीके से आपको यूज करना है केजीआर टेक्निक, जो कि अमेजिंग टेक्निक है जिससे आपको अच्छा खासा कीवर्ड मिलेगा। Let's go to the last technique जो है कॉम्पिटिटर एनालिसिस, और ये सबसे आसान है। करना क्या है, मान लीजिए आप किसी पर्टिकुलर नीश में काम करते हैं, अभी आपको सबसे पहले आपका कॉम्पिटिटर पता होना चाहिए। जैसे कि मैं यहां पर टाइप करता हूं best crypto currency to invest in 2024। जैसे मैं इसमें टाइप करता हूं तो आप किसी भी कैटेगरी में है उस कैटेगरी के लिए या तो आप how to keyword search करके देख ले कि टॉप टेन में क्या क्या रैंक कर रहा है। ओके, फोर्ब्स आ रहा है, लिंक्डइन आ रहा है, फोर्ब्स तो ऑटोमेटिकली बिग साइड है, आपको ब्लॉग्स ढूंढने हैं। जैसे याहू आ रहा है, पर्समिट आ रहा है, स्टॉर्म आ रहा है। सिमिलरली अगर मैं यहां पे जाऊंगा how to start a blog, तो ऑटोमेटिकली how to category में वही ब्लॉग्स आएंगे जो उस कैटेगरी के सबसे बड़े ब्लॉग्स है। जैसा हबस्पॉट आ गया, सिमिलरली आप देखेंगे द ब्लॉग स्टार्टर आ गया, सिमिलरली आप यहां पे देखेंगे यहां पे रे, राय रॉब डॉट कॉम। तो ये सब क्या है, ये उस कैटेगरी के टॉप कॉम्पिटिटर है आपके लिए। अगर आप टोटली बिगिनर तो ये टेक्निक, अदरवाइज मुझे पता रहता है मेरे कॉम्पिटिटर क्या है, क्योंकि जब भी मैं keyword research करता हूं तो मुझे दिखते रहते हैं कहीं ना कहीं। सिमिलरली जैसे मैं यहां पे टाइप करता हूं how to sound proof okay और देन रूम, जो भी मैं टाइप करता हूं तो ऑटोमेटिकली मुझे यहाँ पे साइट्स दिख रही है। जैसे कि एग्जांपल के लिए एवरेस्ट है, यहाँ पे नॉइस टॉप है, यहाँ पे पॉपुलर है, यहाँ पे विकी हाउप है, यहाँ पे साउंड प्रूफिंग स्टोर है, यहाँ पे फैमिली गार्डन है, द स्प्राउस है। तो ये सब मेरे कॉम्पिटिटर हैं। तो आपको क्या करना है, एग्जांपल के लिए मुझे अगर ये वाला पकड़ना है तो मैं किसी भी कॉम्पिटिटर को उठाऊंगा या फिर आप मल्टीपल कॉम्पिटिटर को उठा करके कीवर्ड गैप में भी डाल सकते हैं। चलिए मैं इस वाले कॉम्पिटिटर को उठाता हूं, इसके पर्टिकुलर डोमेन नेम को मैं यूज करूंगा और सीधा चला जाऊंगा सेमरश जैसे keyword research टूल में, जो कि हम ऑलरेडी आ चुके हैं। अभी इस पर्टिकुलर टूल में आपको सबसे पहले जाना है डोमेन ओवरव्यू में। दैट मींस कि हम इसके ही इजी टू रैंक कीवर्ड निकालेंगे, क्योंकि ये आपके डोमेन का ही है, आप ही के पर्टिकुलर नीश का एक हाईली कॉम्पिटिटर है। हम इसी के अंदर कुछ ऐसे ब्लॉक्स निकालेंगे जिसपे रैंक नहीं करना चाहिए लेकिन ये रैंक कर रहा है। ओके, तो यहां पर जैसे मैं टाइप करूंगा, इसको एंटर करूंगा, देन मेक श्योर आप सर्च पे क्लिक करें। जैसे ही सर्च पे क्लिक करेंगे, ये जितने कीवर्ड्स पर रैंक कर रहा है, मोर देन 10 मिलियन से ज्यादा कीवर्ड्स पर रैंक कर रहा है, उसको आपको क्लिक करना है। नाउ जैसा आप यहां पे आते हैं, आपको हमारे सारे फॉर्मूलाज यहां पे इंप्लीमेंट कर देना है। QPM formula, keyword gap analysis और सबसे इंपॉर्टेंट चीज लॉन्ग टेल कीवर्ड। तो आपको यहां पर आने के बाद कुछ फिल्टर्स लगाना और हम पहुंचेंगे हमारे उस कीवर्ड पे जिसपे आप इजी टू रैंक कर सकते हैं। तो एग्जांपल के लिए यहां पर जैसे आएंगे, आपको आना है पोजीशन में। पोजीशन में आने के बाद में आपको इंश्योर करना है कि वो कीवर्ड्स जिसपे ये ऑटोमेटिकली टॉप 20 के अंदर रैंक कर रहा हो, ओके, और जो लॉन्ग टेल भी हो, कुछ इस तरीके से हम इसके कीवर्ड निकालेंगे। ओके, तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं बहुत सारे ऐसे कीवर्ड्स पर रैंक कर रहा है। अभी आपको जाना है यहां पर कीवर्ड डिफिकल्टी में और कुछ ऐसे कीवर्ड्स निकालना है जो आपके लिए इजी टू रैंक हो। मैंने इजी का फिल्टर लगाया यहां पे, ऑटोमेटिकली जिसकी कीवर्ड डिफिकल्टी अंडर 30% है वो यहां पर आपको दिख जाएगा। तो ये मोटा मोटी वो कीवर्ड्स होंगे जिसपे आप भी रैंक कर सकते हैं। तो लेट्स सी क्या ये स्टैट्स हमको देता है। तो ये आपका पहला फिल्टर है। दूसरा फिल्टर आपको आना है यहाँ पे एडवांस फिल्टर में, और हमें क्या ध्यान रखना है, हमें लॉन्ग टेल कीवर्ड चाहिए। तो आपको एडवांस में आना है और ऐसे कीवर्ड जहां पर मिनिमम 4 वर्ड का कॉम्बिनेशन है वो हमको ढूंढना है। तो आपको इंक्लूड करना है यहां पर आना है और मेक श्योर करना है कि आपको यहां पे वर्ड काउंट पे जाना है और वो वर्ड काउंट होने चाहिए इक्वल नहीं बल्कि ग्रेटर देन होने चाहिए चार से ज्यादा। ओके, तो चार से ज्यादा कीवर्ड्स मतलब चार से ज्यादा वर्ड के कॉम्बिनेशन वाले कौन-कौन से ऐसे कीवर्ड हैं जिसपे ये साइट रैंक कर रही है लेकिन वो आपके लिए इजी टू रैंक हो। तो यहां पर आप देख पाएंगे ये ऑटोमेटिकली आपके लिए वो सारे कीवर्ड्स लेकर के आएगा। जैसे कि एग्जांपल के लिए bath towel versus bath sheet, यहां पर आप देख पा रहे हैं ceiling side of garage door, concrete patio ideas, how to turn on sprinkler system. Let's see, इसको कॉपी करते हैं, Google में देखते हैं क्या इस पे हमारा QPM फॉर्मूला अप्लाई होता है कि नहीं होता है। तो चलिए मैंने इसको टाइप किया, यहां पर इस पर्टिकुलर कीवर्ड को मैं फटाफट से कॉपी करूंगा। लेट्स गो बैक यहां पर, ठीक है, इस कीवर्ड को मैं कॉपी करूंगा, यहां पर आऊंगा और Google में यहां पर टाइप करूंगा how to turn on sprinkler system. तो आपको पहला द स्प्राउस दिख रहा है, फिर यूट्यूब के Videos हैं, फिर यहां पे भी यूट्यूब है, एनजी है, यहां पर नेचर है, यूट्यूब है। तो यहां पर हमारा QPM फॉर्मूला इजीली काम नहीं कर रहा है। ओके, तो यहां पर आप देख पा रहे हैं सेकंड पेज पे रेडिट आ रहा है। तो मोटा मोटी यहां पर इजीली आप 24 आवर्स में अप टू सेकंड पेज तक पहुंच सकते हैं। तो इससे आपको आपके कॉम्पिटिटर को एनालिसिस करके उसके कीवर्ड्स को निकालना और देखना है कि अगर टॉप 20 या टॉप 10 के अंदर QPM फॉर्मूला यहां पे अप्लाई होता है तो वो कीवर्ड आप इजी टू रैंक यूज कर सकते हैं। तो होपफुली यहां पर आपको ये चारों टेक्निक समझ में आ गई है और चारों टेक्निक में कीवर्ड के वो चार फॉर्मूलाज आपको यूज करने हैं। अगर ये चारों फॉर्मूलाज उन चारों टेक्निक में से किसी भी टेक्निक से फाइंड आउट कीवर्ड पे अप्लाइड होता है तो मोटा मोटी आप इजीली रैंक कर जाएंगे। अगर आप अभी जानना चाहते हैं कि एग्जैक्टली keyword research को और अच्छे से कैसे करना है, ब्लॉगिंग को सीखना चाहते हैं, मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा आप हमारे सुप्रीम कैंपस के blogging supreme launch pad course को एनरोल कर सकते हैं, जहां पर ऐसे 25 से ज्यादा डिफरेंट कीवर्ड की रिसर्च टेक्निक्स को मैंने यूज किया है। स्पेशल प्रोमो कोड का लिंक डिस्क्रिप्शन में है और बहुत ही धमाकेदार लर्निंग मिलेगी अगर आपको स्टेप बाय स्टेप ब्लॉगिंग सीखना है, अगर एक अच्छा खासा स्किल गेन करना है। होपफुली ये वीडियो आपको पसंद आया, लेकिन अगर आप keyword research पे कंप्लीटली लर्निंग लेना चाहते हैं तो आप हमारी इस पर्टिकुलर प्लेलिस्ट को अभी जाकर के देखिए।